हेलो दोस्तों, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पनीर टिक्का मसाला की रेसिपी। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में आप घर में बना करके खा सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी पनीर टिक्का मसाला की रेसिपी आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले 200 ग्राम घर का फ्रेश मैंने paneer को ले लिया है और मोटे मोटे टुकड़ों में इस तरीके से कट कर लिया है। और ये जो paneer का टुकड़ा मैंने बचाया है इसे मैं लास्ट में यूज करूँगी। तो यहाँ पर एक टमाटर को मैंने इस तरीके से बीज हटा करके कट कर लिया है और एक प्याज को मैंने कट करके उसकी कलियाँ को मैंने इस तरीके से निकाल करके रख लिया है और एक शिमला मिर्च को मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। तो चलिए इसे मैरिनेट करने के लिए मैंने बाउल में चार चम्मच दही को ऐड कर दिया है। ये घर का फ्रेश दही है। दही को डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच बेसन को। बेसन को डालने के बाद सूखे मसालों में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच रेड चिली पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर चाट मसाला पाउडर को ऐड कर दिया है और मैंने यहाँ पर थोड़ा सा कसूरी मेथी को ऐड किया है। कसूरी मेथी को हाथ से रगड़ के डालेंगे तो अच्छा फ्लेवर आता है। तो आधा चम्मच मैंने धनिया पाउडर को ऐड कर दिया है और थोड़ा सा मैंने ब्लैक सॉल्ट को और वाइट सॉल्ट को डाल दिया है। स्वाद के अनुसार ही मैंने नमक को डाला है। और साइड में मैंने तेल को, सरसों तेल को मैंने दो चम्मच गर्म करके रख लिया था और इसमें मैं अब डाल रही हूँ आधा चम्मच रेड चिली पाउडर। अब इसे हम इन सभी चीज़ों में डाल करके अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल हलवाई स्टाइल के तरीके से मैं पनीर टिक्का मसाला बना रही हूँ। इसे मिक्स करने के बाद अब जो मैंने paneer को कट करके रखा था एक एक करके डाल देंगे। सारे paneer को हम एक बार में ऐड नहीं करेंगे, बस इसमें कोट करके हम साइड में रख लेंगे। तो इस तरीके से paneer में हम इस तरीके से मिक्स करते हुए paneer में हम साइड में एक एक करके रख लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, मैंने इस तरीके से सारे paneer में कोट करके रख लिया है। देखिए इसी तरीके से आपको भी कर लेना है। अब जो बैटर बचा हुआ है उसमें हम सारे प्याज, शिमला, टमाटर को डाल करके अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और 15 मिनट के लिए इसे रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए फ्रेंड, अच्छी तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसे हम साइड में छोड़ देते हैं रेस्ट होने के लिए 15 मिनट तक। 15 मिनट के बाद अब मैंने यहाँ पर पैन को गैस पर चढ़ा दिया है। इसमें मैंने एक टुकड़ा बटर का डाल दिया है और थोड़ा सा तेल को डाल दिया है जिससे हमारा बटर जले नहीं। और इसे इस तरीके से मिक्स करते हुए गरम कर लेंगे।
तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक एक करके paneer को। जो कोट किया हुआ paneer है, सारे paneer को हम डाल देंगे और इसे हम लाल होने तक फ्राई कर लेंगे। कुछ इस तरीके से फ्राई कर लेना है। देखिए paneer हमारा लाल होने लगा है। इसे पलट देंगे और अच्छी तरीके से उलट पुलट करते हुए फ्राई कर लेना है। सारे paneer को फ्राई करने के बाद हम तब इसमें जो मैंने प्याज, शिमला, टमाटर को मैरिनेट करके रखा था उसे हम डाल करके फ्राई करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, हमारा paneer फ्राई हो गया है। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल रही हूँ और निकालने के बाद उसी तेल में हम प्याज, शिमला, टमाटर को डाल करके अच्छे से इसे भी हम लाल होने तक फ्राई करेंगे। तो देखिए सारे चीज़ों को मैंने तेल में डाल दिया है। अब इसे हम पलट करके इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। तो देखिए इसे भी हम पलटते हुए फ्राई कर रहे हैं। इसी तरीके से आपको भी कर लेना है घर में फ्रेंड। देखिए हमारा शिमला प्याज paneer अच्छे तरीके से लाल हो गया, उसे भी मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब मैं paneer tikka masala की जो मैं ग्रेवी बना के तैयार करूँगी, उसके लिए मैंने खड़े मसाले में एक दालचीनी का टुकड़ा, दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, चार लौंग और पाँच छः मैंने काली मिर्च को ले लिया है, साबुत काली मिर्च है। उसे हम एक चम्मच तेल में मैंने यहाँ पर डाल दिया है। हल्का सा हम चला लेंगे खड़े मसाले को, इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। अब हम इसमें डाल रहे हैं प्याज को मैंने कुछ इस तरीके से स्लाइस के टुकड़ों में कट कर लिया है, कुछ मोटा मोटा मैंने काटा है। इसे हम तेल में डाल करके हल्का सा भून लेंगे प्याज को, ज़्यादा नहीं भूनना है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पाँच से छः कलियाँ लहसुन की, एक छोटा सा टुकड़ा मैंने अदरक का, करीब एक इंच का ये अदरक का टुकड़ा है, उसे मैं ऐड करके इसे चला लूँगी। और अब मैं डाल दूँगी इसमें दो टमाटर को मैंने इस तरीके से कट कर लिया था। अब मैं टमाटर को डाल करके थोड़ा सा नमक को ऐड करके, जिससे हमारा टमाटर अच्छे से पक जाए, इसे हम चला लेंगे। और इसमें हम ढक्कन लगा करके इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे, जिससे हमारा टमाटर प्याज हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए फ्रेंड, प्याज भी हमारा सॉफ्ट हो गया है और टमाटर भी अच्छे से हमारा गल गया है। तो इसे हम चला लेंगे और इसे साइड में ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, तभी हम इसे इसका हम पेस्ट बना के तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड हमारा तो देखिए फ्रेंड प्याज टमाटर हमारा अच्छी तरीके से ठंडा हो गया है। अब मैं इसे मिक्सर जार में डाल करके इसका हम फाइन पेस्ट बना करके तैयार कर लेते हैं। तो पीस के मैं दिखाती हूँ।
तो देखिए हमने पीस लिया है सभी चीज़ों को। अब चलिए ग्रेवी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर कढ़ाई को पहले से गर्म होने के लिए छोड़ रखा था। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच सरसों तेल को। मैंने एक चम्मच इसलिए डाला है क्योंकि मैंने पनीर टिक्का को भी फ्राई किया है और उसका जो मसाला जो मैंने बनाया है उसे भी तेल में मैंने भूना है। तो अब मैं सूखे मसालों में एक चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच मैंने यहाँ पर जीरा पाउडर को डाल दिया है। अब थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे हमारा सूखे मसाले जले नहीं। तो गैस के फ्लेम को मैंने कम रखा है और पानी डालने के बाद मैं अब इसमें ऐड कर दूँगी पिसा हुआ मसाला। तो सारे मसाले को मिक्सर जार से हम इस तरीके से कढ़ाई में डाल देंगे। तो देखिए मैंने मिक्सर जार से सारे मसाले को ट्रांसफ़र कर दिया है कढ़ाई में और इसे हम अच्छी तरीके से भूनेंगे जब तक कि हमारे मसालों में से ऑयल रिलीज ना हो जाए। तो देखिए हमें अच्छे से मसाले को भूनना है जो कि सारी चीज़ें अच्छे तरीके से पक जाए। तो हमें दो मिनट हो गए मसाले को भूनते हुए। अब हम इस स्टेज पर एक चम्मच मैंने भर के डाला है किचन किंग मसाला को। इसे ज़रूर डालें, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है पनीर टिक्का मसाला में। तो मसाला हमने अच्छी तरीके से भून लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ घर के फ्रेश क्रीम को। मैंने दो चम्मच डाला है। बहुत बढ़िया स्वाद आता है इसे डालने से, क्रीमी बनता है हमारा पनीर टिक्का मसाला। तो देखिए थोड़ा सा मैंने दूध को भी ऐड किया है। बहुत बढ़िया लगता है गाइस, इस तरीके से आप ज़रूर बनाइएगा घर में। इसे चलाने के बाद स्वाद के अनुसार नमक को भी हम ऐड कर देंगे और अच्छी तरीके से मिक्स करके भूनेंगे। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक चम्मच भर के कसूरी मेथी को। बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है, बिल्कुल हलवाई एकदम रेस्टोरेंट जैसा आपको फील आएगा घर में ये पनीर टिक्का मसाला का जब आप खाएंगे तो। अब मैं दो हरी मिर्च को मैंने चीरा लगा के रख लिया था, उसे भी मैंने ऐड कर दिया है। सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से भूनने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ ग्रेवी के, मैं अपने क्वांटिटी के हिसाब से पानी को ऐड कर रही हूँ। तो आप अपने ग्रेवी के क्वांटिटी के हिसाब से पानी को डालें। और हाँ दोस्तों, तो देखिए ग्रेवी हमारा अच्छी तरीके से गर्म हो गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ फ्राई किए हुए पनीर टिक्का को। तो अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें ढक्कन लगा के लो टू मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दूँगी। और एक बात गाइस, मैंने जो इसमें किचन किंग मसाला को जो ऐड किया है उससे बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल का आपको फ्लेवर आएगा और बहुत ही टेस्टी बनता है। आप ज़रूर डालिएगा इसमें। अब देखिए हमने ढक्कन को हटा दिया है पाँच मिनट के बाद। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जो बचा हुआ paneer था इस तरीके से ग्रेटर से ग्रेट करके, तो इस तरीके से मिला देंगे। और अब मैं सर्व करके दिखाती हूँ, ये बिल्कुल रेडी हो गया है। तो देखिए फ्रेंड, हमारा paneer tikka masala खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में मैंने बनाया है। आप इसे नान के साथ सर्व करें, बहुत मज़ा आएगा खाने में। रोटी के साथ सर्व करें, पराठे के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगेगा आपको, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा फील आएगा आपको। तो आशा करती हूँ फ्रेंड, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। और आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Bye bye.